दोस्तों अगर आपका फ़ोन भी हैंग करता है, फ़ोन स्लो चलता है, फ़ोन लैग करता है और आपका फ़ोन पुराना हो चुका है, तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको आपके फ़ोन की एक ऐसी ज़बरदस्त खतरनाक ट्रिक के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे दोस्तों आप अपने पाँच साल या फिर उससे ज़्यादा भी पुराने फ़ोन को बिल्कुल नए जैसा बना सकते हैं। जैसा कि दोस्तों आपका नया फ़ोन वर्क करता है, उसका इंटरनेट एकदम फास्ट चलता है, उसकी बैटरी बहुत ज़्यादा चलती है, साथ ही अगर आप गेम खेलते हैं तो वहाँ पर गेम भी लैग नहीं करता है और कुल मिलाकर आपका फ़ोन बिल्कुल नया रहता है। तो दोस्तों इस ट्रिक को अप्लाई करने के बाद भी दोस्तों आप देखेंगे कि आपके फ़ोन का इंटरनेट एकदम फास्ट चलेगा, आपके फ़ोन की बैटरी बहुत ज़्यादा चलेगी, साथ ही अगर आप कोई गेम खेलेंगे तब भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। यानी कि कुल मिलाकर दोस्तों आपका जो फ़ोन है बिल्कुल एकदम नए जैसा हो जाएगा। बस दोस्तों आप लोग इस वीडियो को एक बार अच्छे से ध्यान से एंड तक देखना और समझना, ओके। तो चलिए दोस्तों बिना आपका टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप इस बटन को प्रेस करके वीडियो कर दीजिए लाइक, उसके बाद दोस्तों आपको इस लाल बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही इस बेल आइकन को प्रेस करके आल पर सेट कर देना है। और दोस्तों ये सब बिल्कुल फ्री है। इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है, आपको nice video, awesome, very good, very nice लिख के सेंड कर देना है। इतना सेंड करने के साथ ही दोस्तों आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना, ताकि आपके जितने भी दोस्त हैं इस ट्रिक को भी अपने फ़ोन में यूज़ कर सकें। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों जैसा कि मैंने इस वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था कि जब आपका फ़ोन पुराना हो जाता है तो आपके फ़ोन में बहुत सारी दिक्कतें आने लग जाती हैं, आपका फ़ोन हैंग होने लग जाता है, फ़ोन स्लो हो जाता है, लैग करने लगता है। साथ ही अगर आप कोई एप्लीकेशन ओपन करते हैं, कोई गेम खेलते हैं, तब भी आपको बहुत सारी दिक्कत होती है। और दोस्तों साथ ही आपके फ़ोन की बैटरी कम चलती है, फ़ोन गर्म होने लगता है। तो इन सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन दोस्तों आज की वीडियो देखने के बाद आपको हंड्रेड परसेंट मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कि आपको अपने फ़ोन में कौन सी ट्रिक करनी है। और दोस्तों आप लोग इस वीडियो को मिस नहीं करना है, एंड तक जरूर देखना है। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी। एप्लीकेशन का नाम क्या है, कैसे डाउनलोड करना है, ये हम आपको वीडियो के लास्ट में बताएंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको इस एप्लीकेशन को जो है ओपन कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ऐसा कुछ यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको कुछ नहीं करना है, एप्लीकेशन ऐसी कुछ दिखाई देगी। तो यहाँ पर आपकी मेमोरी, रैम वगैरह, आपकी स्टोरेज वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको स्कैन का ऑप्शन दिखाई देगा। तो दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पर स्कैन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और ग्रैंड परमिशन पर क्लिक करना है और यहाँ से इसे अलाउ कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे इसे अलाउ करेंगे तो यहाँ पर आपको एक बार फिर से इसे इस तरीके से परमिशन देना है और बैक चले आना है और दोस्तों आपको स्कैन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपका फ़ोन जो है ऑटोमेटिकली स्कैन करने लगेगा और आपके फ़ोन को रिपेयर करने लगेगा, यानी कि जिस वजह से आपका फ़ोन स्लो चल रहा था, आपके फ़ोन देख सकते हैं कितनी फास्ट तरीके से जितने फंक्शन है सबको रिपेयर कर रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा कंप्लीट हो चुका है और अब आपको बैक चले आना है। अब दोस्तों बैक आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डीप रिपेयर का, तो सिंपली आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे यहाँ पर टाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, repair system Android, remedy boot, file system repairing, booster RAM. तो यानी कि सबसे पहले तो आपके एंड्रॉयड सिस्टम को रिपेयर करेगा, उसके बाद आपके फ़ोन को बूट करेगा, उसके बाद आपके फ़ोन में जितनी सारी फाइल्स हैं उनको रिपेयर करेगा, उसके बाद आपके फ़ोन की रैम को भी ये खाली करेगा। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ये गोल गोल सफ़ेद सफ़ेद होता जा रहा है। तो यहाँ पर जैसे ही ये पूरा हो जाएगा, ये फर्स्ट वाला हमारा कंप्लीट हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर रिपेयर सिस्टम फॉर एंड्रॉयड लिखा हुआ है। तो दोस्तों अब ये पूरा होने वाला है। इसी तरीके से आप फिर से वेट कर लेना है। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं ये कंप्लीट हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर अब ये टिक लग चुका है और अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा रिपेयर सिस्टम एंड्रॉयड, यानी कि हमारा एंड्रॉयड सिस्टम जो है वो रिपेयर कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो रेड रेड था ये वाइट होता जा रहा है और ये जब पूरा वाइट हो जाएगा तो फर्स्ट प्रोसेस हमारा कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद तुरंत ही हमारा सेकेंड प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा सेकेंड प्रोसेस भी स्टार्ट हो चुका है। और दोस्तों उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका थर्ड प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा, फाइल सिस्टम रिपेयरिंग, यानी कि आपके फ़ोन में जितने भी फाइल सिस्टम है, जितने भी फाइल्स हैं उन सबको स्कैन करके रिपेयर कर देगा। और आपके फ़ोन में जो लैगिंग की प्रॉब्लम थी, हैंगिंग की प्रॉब्लम थी, फ़ोन स्लो चलता था, वो सारी प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये थर्ड प्रोसेस भी कंप्लीट होने वाला है। उसके बाद दोस्तों जैसे ही थर्ड प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो आप देख सकते हैं आपका चौथा और लास्ट प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पर अब ये आपकी रैम को बूस्ट करेगा। दोस्तों सबसे बड़ा कारण होता है हमारा फ़ोन स्लो होने का कि हमारे फ़ोन की रैम भर जाती है। तो जब ये आपकी रैम को क्लीन कर देगा तो दोस्तों ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन जो है काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे चारों प्रोसेस जो है कंप्लीट हो चुके हैं। तो अब दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं कि एक बार फिर से हमारा सैमसंग मॉडल नंबर वगैरह सब कुछ आ चुका है और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। तो अब आपको बैक चले आना है। अब दोस्तों अगर आपके फ़ोन की बैटरी में कोई प्रॉब्लम है, आपकी बैटरी कम चलती है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा पावर सेविंग का। तो यहाँ पर आपको ग्रांट परमिशन दे देनी है। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन का जो है नाम ढूंढ लेना है इस तरीके से, और इस तरीके से नाम ढूंढने के बाद इसे परमिशन दे देनी है और बैक चले आना है। अब दोस्तों आप जैसे बैक आएंगे तो यहाँ पर अब आपको एक बार फिर से पावर सेविंग पर क्लिक कर देना है और ये आपके फ़ोन की बैटरी को भी स्कैन कर देगा। साथ ही अगर आपकी बैटरी का कोई इशू है तो दोस्तों बैटरी का इशू फिक्स हो जाएगा और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो चुका है।
तो इस तरीके से आपको यहाँ पर इसे बैक चले आना है। उसके बाद दोस्तों अब अगर आपका फ़ोन गर्म होता है, हीट हो जाता है, तो यहाँ पर आपको सीपीयू कूलर का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपके टेम्परेचर को ये बहुत ही आसानी से मैनेज करता है और आपके फ़ोन का जो टेम्परेचर है उसे यहाँ से आप कूल डाउन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखते हैं हमारे फ़ोन का टेम्परेचर जो है कूल कर रहा है और कितनी आसानी से दोस्तों हमारे फ़ोन का टेम्परेचर जो हीट हो रहा था वो गर्म हो रहा। तो यहाँ पर कुछ एड्स आपको देखने को मिल सकते हैं, तो आपको इन एड्स को जो है इग्नोर कर देना है। और दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा फ़ोन रिपेयर हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर और भी आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो आप जब इस एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे तो यहाँ से आप क्लीन कैसे भी कर सकते हैं और अपने फ़ोन को भी क्लीन कर सकते हैं। तो काफ़ी कमाल की एप्लीकेशन है दोस्तों, आप लोग इस एप्लीकेशन की मदद से अपने फ़ोन को बिल्कुल नया बना सकते हैं। अब दोस्तों बात करें इस एप्लीकेशन की डाउनलोड करना है कैसे, तो इस एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए आपको हमारा प्ले स्टोर ओपन करना है और प्ले स्टोर में आपको सर्च कर लेना है repair system for Android quick fix problem. तो ये वो लोगो दोस्तों आप देख सकते हैं, छोटी सी एप्लीकेशन है, लेकिन दोस्तों आप देख सकते हैं इसकी एक मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड है और चार पॉइंट दो की रेटिंग है। तो कितनी कमाल की एप्लीकेशन है। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। आपका दिन शुभ हो।